बीबी हर सिम्रत कौरनू तुसी धिता होया मैकमा एक चटनी चार वाड़ा कोई बाड़ा बड़ा मैकमा नी पंजवार मुखमंत्री रहे या पंजाब दे पंजवार मुखमंत्री बादल परवाद अज मिनिस्ट्री नू ठोकर मारने सदंचा के स्तीफा देन अज एक मिनिस्ट्री किया है डबाबंद मिनिस्ट्री चटनी चार वाड़ी इत्थे खड़के कसाना ली स्तीफा देन परहे हिम्मद के सूल्या मांगे एक हूना जड़ा उक्चिटा हो गया बार बार अगर पंजाब नू छेड़ोंगे पंजाब नू द्वारा द्वारा तकलीफ दाऊंगे क्राइसिस्ट पाऊंगे आज चाइना थोड़ा ओथे बंदुखा तानी खड़ा साड़े थे पाकिस्तान नू असी रोज साम दें आप पंजाब आले किड़ी वोट पर ये बादल साब ता मैं कना इना कबर आगे कहने वोट परी सी बादल साब कोई करें स्पीकर साब कोई वोट पड़ी थी उस दिन बैलेट में कहीं वोट आपने फैसला किया है भी वोट नहीं डालनी क्योंकि करोना है परचीये से आगे या कोई प्राब्लम आएगी कोई वोट नहीं डलेगी कैबनेट मीटिंग में हमारे पंजाब के जो मंतरी थे अचार चटनी के मंतरी ने बात की वहाँ कहीं भी प्रसीडिंग में कैबनेट की प्रसीडिंग में दखा दें कहीं भी अचार चटनी वाले मंतरी पंजाब ने कहीं भी अगर भूट प्रसेसिंग मंतरी ने इसका वरोध किया कैबनेट में हम सक्वीर सिंग बादल जी की बात मानने को त्याव है नोना दा जनम देना गै शोकरीब ते में समझ दा आज जो ऐस डृडड़ के जडूंब आपने जनम देन मौके, लिस यह मत्तीर नोन एक बखाब पहर करके में गार्यां पैक जो आपने जनम देन तेन जो आप्षायां। क्यों बख्षण गे मैं एदिसा स्पीकर साब सब तो पहला मैं गल करनी चोना आज कोविड दी क्योंकि क्रोना महा मारी चल रही है ते सर अज सर कोविड दे टाइम ते जदो सारा देश अज लॉक डाउन सी बंद सी काम बंद सी कारोबार बंद सी दिकाना कारखन फैक्टरियां बंद सी ते मजदूर सडकां ते सी ते सर जदों परदान मंतरी जी ने अलान कीता हेक मजदूर नो राशन देंदा ता सर मैं तो तुसी हरान होंगे अपरेल दे पहले हफते अपरेल के सर पहले हफते तक आज तक आज 17 स्थी कस्तंबर की होगी सर रोज पजाब के अगर गदाम गडाउन ना बरे होते तो सर पचास रैक 40 से पचास रैक रोज के सारे देश में से पंजाब में से सारे देश के अनाज देने के लिए जा रहे हैं सर 40 से पचास रैक ये सर क्यों हुआ आज हम कह रहे हैं भी MSP खत्म करनी चाहिए अगर ये MSP ना होती तो ये गदाम कैसे भरते भगवान ना करे कल को फिर कोई अगर हमारे उपर कोई तकलीफ आती है कोई महामारी तो अगर फिर ये गदाम खाली हो जाएंगे तो आज यो 80 क्रोड लोगों को हमने ये राशन दिया अनाज दिया 80 क्रोड लोगों को वो कहां से देंगे मंत्री जी ने कहा बार बार कहा मंत्री जी ने और बीजे पी द्यक्ष की मैं नड़ा साब की कल इंट्रिव्यू सुन रहा था सर आप ये तो बताएं तीनों बिलों में कहीं एक वारी भी कहीं MSP की गरंटी आपने शब्द यूज किया है आप यहां कह रहे हो यहां तो सर जो सब्धान था सब्धान बदल दिएगे आप गरंटी MSP की क्या दोगे कुनून बदल दिएगे सब्धान जो बादासाब अम्बेद करने लिखा था वो हमने बदल दिया तो MSP का शब्द आपने तीनों बिलों में कहीं नहीं डाला हम आपकी गरंटी कैसे मान जाएं अब तो सर आपका अकाली दल जो सबसे पराना आपका अकाली यल्स होगी है वो आपके गेंस यहां बोलके गया अब तो आप जागो वो क्यों बोला क्योंकि सारा पंजाब आज सडकों पे है करोना में किसी पार्टी की कोई स्पोर्ट नहीं या काली दल बीजेपी कॉंगरस किसी कॉमरेड की पर कों 15-15 हजार लोग हर जीटी रोड को बंद करे बैठे हैं ले अपनी अपनी घरवालियों के माताओं के साथ क्यों आप समझते हैं भी आप इंटेलिजेंट हैं आप यह श्यार हैं उनको समझ नहीं आती क्यों पंजाब और हर्याना 36गर यूपी क्यों सथकों पर हैं कहीं उनको out को पंजाबी बोल सकते हैं ठीके संथ कहीं ना कहीं उननौ शक का थोड़े दें एशाक क्यों हुआ क्यों हुग कि तुस्से हमेशां जो क्या है ओ कीता नी ते एस करकिया जी किसान आजड़ा ओ थोड़े उल्ट होया बैठा इसे सखवीर सिंग बादल परसों थोड़े मुरे रंग बदल दे तुसी उना दे देखे या पर मैं उना नो भी जरूर कहूंगा क्योंकि साधे पंजाबी ने प्राहा ने बीबी हर सिमरत कौर नो तुसी धिता होया मैक माएक चटनी चार वड़ा कोई बाड़ा मैक मानी पंजवार मुख मंतरी रहे या पंजाब दे पंजवार मुख मंतरी बादल परवार अज मिनिस्ट्री नो ठोकर मारने सदन चाके स्तीफा देढ़ जे लीडर ने आसी थोड़े कॉंगरस खड़ी या जिने प्रदान मंतरी वारे चीव मिनिस्ट्र पंजाब दे वारे जद लोड़ पई पंजाब नो सिदार ब्यांत सिंग जी वारती अज एक मिनिस्ट्री की या डबावंद मिनिस्ट्री चटनी चाहरा ली इत्थे खड़के कसाना ली स्तीफा देढ़ परहिम्मद कि थो ले आ मांगे एक हूना जड़ा ओक चिटा हो गया दूजी गल सर मैं कहना चौना तुसी गड़े नो हत ना पाओ जदो तुसी किसे दे दे गड़े नो हत पा रहे हूं एज नहीं ताकत दे विच एड़ी बड़ी मजॉर्टी दे विच तुसी पॉल जुक्यों किसान नू थो नू यादा असीता पड़े आए जदो सथ दे विच इसे द्रीके लोड़ पैगी सी फसल दी वीट दी ता ओदो तुसी अमरीका दे म तेन साल दे बच हरी करंती ले आती अना आज दे ना सारा हिंदुस्तान दर टेड़ परता ओपंजाब सी आज तुसी गल कर रहे हूं कहने तुसी प्राइबेट अधारियां दे अज उन्हां दे हत्त हवाले करोंगे स्पीकर साप एक अधारन है अगर आज बड़े बड़े डस्वी घाटे में है आज कोई अपने मलाजमों को कितन खानी दे पा रहा बच्चों की फीस नहीं दे पा रहा रहा रोज एज़िशन आप देखते हैं अगर प्राइबेट अधारे इतने ही अच्छे हों इतने उनके पास पैसा हो तो वो अपने मलाजमों को कितन खानी दे हैं कभी सर आपने आज ओडिनेंस आपको पता है छे मीने हो गये औडिनेंस करे हुए तो उस ओडिनेंस में एक फसल आही है denied की सर मेज की फसल आही है मक्ई की उसका 1289 से उपर मेस पी है अगर यह और इन्हेदेज इतना अच्छा है तो रेट 700 कियों मिल रहा है आज फिर आज तो ओडिनन्स लागू हुआ हुआ है आज मकी 700 की क्यों विक्री है अगर यह ओडिनन्स अच्छा होता है तो 1700 से 2000 की विक्री नहीं चाहिए ती मकी आज साथ यार की, जिस दिन ओल पार्टी मीटिंग हो रही थी हमारे पंजाब में, सब पार्टी ये थी भी जे पी काली दल, उस दिन हश्यार पूर डिस्किक में, पंजाब के में, साथ सौ रपे कवंटल मकी बिकरी थी, ये हलाथ थे, आज मूँं के क्या रेट है, आप जानते है मद्याप्रदेश में राजस्तान में डाल होती है क्या उनको MSP मिल रही है और बाकी छोड़िये MSP तो पंजाब, हर्याना और बाकी जाओंगे थोड़ी है आप पहले अजमा के दूसरे स्टेट्स में देख लीजिए पंजाब, हर्याना छोड़ दीजिए यही मौडल तीनों अगर काम्याब होते है तो बाकी स्टेटों में सर देख लीजिए अजमा के फिर पंजाब रहाना कर ले ना वहाँ तो कोई MSP नहीं है आज कोई खरीद नहीं होती मैं आपको हलात बताते तो मिछले UP के जब सर हमारा अनाज आ गया हमारा अंदाजा था भी इतने लाग टनाएगा तो गदामों में आ गया पूरा पंजाब की जितनी प्रक्यूर्मेंट थी आप से पैसे लेते हम 27 क्रोड रपी आपका जाता है और 35,000 क्रोड रपी तक्रीवन FCI का हमारे पैडी सीजन में जाता है 27,000 क्रोड रपी आपका वीट का जाता है तो जब देखा भी गदाम कैसे भरे पड़े ये जादा तो जब पता लगा क्योंकि सर FCI तो एक महिने के लिए टाइम के लिए है उसके बाद अगर आपका विपारी अच्छा होता अगर डानी, अबानी, टाटा, महंदरा अच्छे होते तो यूपी वाला वहां बेचता सर तो वो रेड पांच सो से कम यूपी वाला बेच के पंजाब हर्याना में गया है जिसके आंकडे आपके पास है अभी इतना अनाज यूपी में हर्याना और पंजाब से सस्ते में आके पंजाब में बिका है क्योंकि आटे वाले चक्कियों वाले जजस ने और काम करना था वहां से वो सस्ता ले आए मेस्पी से तो ये तो हलात आपके सामने हैं सर उसके बाद मैं आपका कहूं अगर एक बात सर ये ये आप ध्यान में रखिए कोई हमारी धंकी नहीं है सर पंजाब एक बॉर्डर स्टेट है बॉर्डर स्टेट बार बार अगर पंजाब नो छेड़ोंगे पंजाब नो दवारा दवारा तकलीफ दाऊंगे क्राइसिस च्पाऊंगे अज चाइना थोड़ा ओते बंदुखा तानी खड़ा साड़े थे पाकिस्तान नो असी रोज सांब दे हैं पंजाब आले अज तुसी पंजाब दे जवान तुसी देखांगे गलवान का टीज कौन लड़ रहे हैं कौकीदियां रोज मौता हो रहे हैं कौन शीहिद हो रहे हैं जय जवान जय किसान दा ना रहा सी अज साड़े हरे आने दे पंजाब दे राजस्तान दे जड़े जवान ने रोज गलवान काटी दे वे शीहिद हो रहे हैं ते पिछे उना दे कर दे पंजाब इस नहीं पेज रहे भी MSP खतम होन जा रहे है और फिकर मंदने भी चे तुसी किसाना नों भी मार दोंगे ओभी साठे पंजाब देह रहाने दे ते साठे पुझी भी पंजाब हर रहाने दे तो देश चलूगा कि में कि मेनी अडरेस्ट आएगी ते एक तकलीफ कदे साठे ए बेचे खतम कीता सी एपी MS एक्ट तुसी 2006 आज सार उते दे स्माल मार्जन फार्मर यूपी दे मैं खुशी ना निकल कह रहे है जड़े दो एककर डाले या सानू पता सी होना नों राशन दिता है दो एककर डाले यूपी तो बिहार तो क्यों पंजाब चे लेवर करना हो द उसे तरीके ना धिहाडियां करना क्योंकि थोड़ी एब अंदरा रेपोर्ट है क्योंकि थो नू लोड़ अब शेरां दे बच मजदूरां दी कामें दी बड़े बड़े फैक्टरियां चा एब थोड़ी एक चाला भी पिंडा दे बच्चों ओ मजदूर बनाई ये ऐसी कस 50% थो ऩगते 75 परसंट तो होते सर दो एकड़ते निकड़ अले फ़िकर साथ फार्मर ने तुसी की करन जा रहे हों कि तुसी और्डिनेंस जिड़ा मैं एक गल थोडना मंडी बोर्ड जिड़ा तुसी कह रहे हूं सब तो मजबूत जिड़ा है ओं मंडी करन सब घंच अला ह हम मंडी में जब हमारी फसल जाती है, हम 3% MDF और RDF सर लेते हैं, वीट, पैडी, राइस और बारले का 3%, उसके बाद सर कॉटन का 1%, मेज का 1% और प्टाटो का सर 1% और वेजिटेवल्स जो फ्रूट है 2% सर पूरा हमें से, मैं पंजाब की बात कर रहा हमें, इस से पूरे साल में 3,671 करोड रपईया हमाएं कथा होता है सर मंडियों में 3,671 करोड तो सर उससे हम करते क्या हैं, जहां हम उसके साबसे आशुमान भारत है, उसके अंदर किसान का किसी की कोई नकसान हो गया, उसकी चोट लग गई उसमें उसको पैसे देते हैं अगर उसकी फसल खराब हो जाए उसमों स्पोर्ट करते हैं सर सबसे बड़ी जो बोलते एशिया की है पर मैं यहां बात देश की करूंगा सर सबसे बड़ी रूरल रोड हमारे पंजाम में है जो 64,000, 4880 किलो मीटर 64,000, 870 किलो मीटर सर यह हमारी रूरल रोड है जिसको यह पैसा जो 3,000 करोड है इसके साथ सर यह हम सारे सबसे बड़ी इंफरस्रुक्टर सडकों का वो सर इस से चला रहे है तरिकी रिवन जो 70,000 किलो मीटर है तो सर अगर आगे प्रिविजन की बात करें पहली बात तो सर आपको किस ने कह दिया कंकरंट लिस्ट में है आपका तो डुमेन ही नहीं आप क्यों छेटते हो बार बार किस लिए वधान सबा है किस लिए असेंबली बनी हुई है आप सब को जोड़ दोगे सब कुछ पारलीमेंट के अंदर ले आओगे ये सर होगा नहीं अगर राजसभा में भी लोग आते हैं वो भी MLA चुनके बेजते हैं यहां 9-9 MP के पास 9-9 MLA है हमाचल और पहाड़ी लाकों में 20-20 तक भी है तो उन से सब इदकार शीन लेंगे हम सर आप एक हमारे ठीक है कोई कहता है RT अच्छा है कोई कहता RT हमारा है सर पर उसके पास पंजाब जा जो स्टेट में उसके पास लिसंस तो है उसको पकड़ तो सकते हैं आज कौन खरीदेगा खरीद कौन करेंगा पैन कार्ड वाला पैन कार्ड किसका है आपके पास है पैन कार्ड का सारी थाकत हम उसका क्या करेंगे पैन कार्ड ये गाजियाबाद नॉड़ा बैठे बैठके कोई दो एकड़ वाले की खरीद कर लेगा तो क्या करेंगे हम किसको पूंच पकड़ेंगे एस्डीम और डीसी की बात कर रहे हैं 서下 सुर्ट टाइम स्टाइम राएस्डीम इसके बास टााइम है सर बीवोगए सील्द और isdisयम उस के बास टाइम है सर बी बोव किसाना दो दो एकड़ वाले का जो dispute होगा टाटा से जो dispute होगा मेंदरा मेंदरा से वो डो एकड़ वाला बचारा DCS जीम के पास जाएगा है संबब संबब है सर ये कहां अब मतलब ये लिखने में देखने में बड़ा सुंदर लगता है सर वहां देखिए जिस किसान को बचारे को ये मुश्किल है भी खेट से जाता है गर से खेट चला जाता है उसके पास तो जाने का बीज लेने का टाइम नहीं है वो भी उसको लूट लिया जाता है घर के उसके बीज पचा देते हैं बड़ी-बड़ी कंपनियों वाले वो बचारा एडानियों से लड़ेगा और दूसरी बार आपसर ट्रेड एरि पर ये की हैं तो सर अब इसमें क्या होगा नोटिफाइड एरिया हो वो कोई नहीं कोई मंडी नहीं कहीं भी किसी गदाम में कहीं किसी डिपू में कहीं किसी शैलर में वो कोई बिजनसमेन अपनी आर्ट अपनी वहां पर बनाएगा मंडी तो वहां से वो खरीद करेगा क्य करेगा क्या नहीं करेगा सर हम किसको पकड़ेंगे कोई लिसंस नहीं उसके पास कोई कुछ नहीं मंडी के बाहर वो खरीद करेगा अब किसान बचारा मंडी में आता है मंडी उसे पता होता है यहां पे किससे मैंने बात करनी है किससे मैंने पैसा लेना किसको मैंने पैसा देन हर जगा, चलो हमारी स्टेट की भी खरीद होती है, प्राइवेट खरीद तो कोई होती नहीं है, यह कहने की बात है, FCI वहाँ पर खरीद करती है सारे देश के लिए, वो आपने खतम कर दिया भी कहीं भी, और उसके बाद सर कोई मार्केट फीज जिसकी मैंने बात की है, हम किस से मार्केट फीज लेंगे, कहां से बाहर से अपने आप को खरीद के ले जाएगा, हमें उसमें से एक रपईया कोई स्टेट को, स्टेट से पहले जी एस्टी आपने शीन लिया, जी एस्टी हमारे पास नहीं है, ये मंडी हैं याप ले जाएंगे, तो सर हम क्या करेंगे, यहाँ आपके पास ठूटा लेके बैठ जाएंगे, कहां से रूलल रोड बनाएंगे, कहां से ये काम चलाएंगे, जो पिंडानिया सड़कां बनावांगे, तुसी साड़े को सारे कुछी लहना चो नहीं हो, स्टेट आँदे, थोड़ा दा मतलब यह हो गया, एपसलिट मजोर्टी, गोल्डन मजोर्टी का मतलब यह थोड़ी होता है, बिस सब को शीन लो बड़ा, अगर कोई परवार का भड़ा हो, वो सारा कुछ अपनी त्योरी में रख ले, किसी छोटे भाई, किसी परवार के मेंबर के लिए कुछ नहीं, सब खाना उसे ही चाहिए, क्योंकि हमारा, मैं इतना सतकार से बोलूँगा, जो भी बात कहूँगा, और सर, 88 गंटे में अपसे आपकी पेमेंट करेगी, इसकी, अगर सेम डे होगी, तो ठीक है नहीं, तीन दिन बाद, कौन पूछेगा, कहां जाएगा पेमेंट लेने कोई, मंतरी जी, कहां जाएगा, मंतरा ले आएगा पेमेंट लेने, किसी का, कोई किसी का लेना देना नहीं, इससे भी पेमेंट की क कौन जुम्मेवारी और कोई किसी की गरंटी नहीं है सर आप और आगे चले जाएं इट्रेडिंग आप समझो यह साइबर क्राइम क्या क्या नहीं हो रहा इसके उपर मैं नहीं कहता आगे नहीं देशने बंढ़ना बंढ़ना है पर एक सानव सारा इट्रेडिंग करेगा वो इट्रेडिंग यहां बैठे है बीजेपी के अब नहीं है हुकम दे पर यह हमारे यूपी के मेरे सथका बादल साह बैठे है चंगा आगे एक हैंदे सी सारे चलेगे होड़ा आपनी सी प्रेजेंट आचा केड़ी वोट पर यह बादल साहब ता मैं करना इना कबर आगे कहन देवोट वोट पाई सी बादल साहब कोई स्पीकर साहब कोई वोट पड़ी थी उस दिन पैलट में कहीं वोट आपने फैसला किया है भी वोट नहीं डालनी क्योंकि करोना है पर की से आगए कोई प्राब्लम आएगी कोई वोट euro एड़ेगी øड्लो स्पीकर साहब पंजा कर देश के, क्योंकि 76% से उपर किसान है देश में, सारे किसान का मसला है, पर आप जो मैंने पहले बात की, सर ये एक एकनॉमिक डिजाइन है, किसानों को ख़तम करने के लिए, सर पहले अमेरिका में क्या हुआ, आज 2% किसान रह गया, यॉर्प में रोज 1% किसान है, के से इंडिया में, हमारे देश में, पर एक, सर मैं आपके माद्यम से सिखवीर सिंग बादल को बात कहना चाहता हूँ, और सर पांच मिनट सर आओ, आपको एड्रेस चेर काओ, सर एक मिनट, सर कोई पार्टी हो, मैं जुम्मेदारी से कह सकता हूँ, इस सदन में, अगर किस पी का एंपी, हर्याना से, पंजाम में तो है नहीं, दोनों सदनों में खड़े होके इस बिल की तरीफ कर दे, दोनों सदनों में, पंजाम में ये बैठे हैं हमारे, नो, माने सदाशे, मंत्री हैं मंत्री, अरे मंत्री हैं वो, आप, नो, माने सदाशे, प्लीज, अरे सनी द आप तो अड्रेस आज हरसिमरत कौर जी कल मैं बादल साथ की स्टेट्मेंट सुन रहा था यह कहते हैं केबनेट मीटिंग में हमारे पंजाब के जो मंतरी थे अचार चटनी के मंतरी ने बात की वहां पे कहीं भी प्रसीडिंग में कैबनेट की प्रसीडिंग में दखा दे कही भी अचार चटनी वाले मंतरी पंजाब ने कहीं भी अगर फूट प्रसेसिंग मंतरी ने इसका वरोध किया कैबनेट में हम सक्वीर सिंग बादल जी की बात मानने को त्यार हैं पर लेकिन बादल साथ हमारे सर अबी तो आएं हैं सर पहले तो हैं हाजरी बजल यभी अड्रेस सर कोई भी आदमी आएगा आज हमारे सर एक मिन अच्छी च्छी जमीन है सर जो उसका ठेका बटाई जिसे कहते हैं वो पचास यार हमारे हैं बादल साब के एरिये में ज़्यादा अच्छा है साथ हजार भी हो चाता है सर वो आएगा तो वो पहले कहेगा भी मैं दसे कड़ अच्छी का एक लाख रपिया आपको ठेका देता हूं ये लो दस लाख रपिया और उसके पास पहले ही सर पांच दस लख का उसके पूर करजा है और वो अपना ट्रैक्टर ट्राली जो बड़े बड़े अजार उसके पास है वो बेचेगा पचास लाख के और ये कहेंगे अगरिमेंट हमारा पंद्रा साल का हो गया और आपको दस लाख आपको पहले तो पांच लाख मिल रहा था हम दस लाख देंगे वो जमीन ले लेंगे सर उसके बाद दो तीन साल हम मानते हैं देंगे भी जब वो बचारा उजार बेच देगा अपनी गलत आतों में लग से सर क्यों कह रहा हूं धारन दे रहा हूं सर बीस साल पहले हमारे पैपसी कोला वाले सर आये थे जो चिप्स लेज बगरा बनाते हैं चलो किसी की सरकार लाई फिर अरे भाई हमारी सरकार ने तो सब अब आप क्या करोगे फिर फिर हमें देदो मौका आप हड़ जाओ सब क्रॉप होती थी उस टाइम तो वह सारा अलू उठाता था उसे बड़ा अच्छा लगता था चिप्स भी बनता थे इक अलू का चो जब सर बंपर क्रॉप हो जाती थी वह सर जैसे ये कडा डालते हैं हाथ में यह सर कड़ा ले आता था अड़ाणी का जा पैपसी को का लोगों को मारना है इससे तो भाई चिप्स बनेंगा उससे शूगर लोगों कोई होगी तो आपके नाम लगेगी फिर ये अडानी साथ हमारे को शूगर वाला बोलेंगे बीपी वाला बोलेंगे और फिर लाग का रेट 40 पे ले आएंगे जो एक लाग दिया फिर वो सर 40 यार क्योंकि किसान है उसे क्या बोलते हैं बड़े-बड़े विपारी तू तो राजा है तू तर आजाए तो इस ह्हवात दे लिगों मिटीच मिटीच रणाई रख देया क्योंकि जे उ país क्सान हट गया मिटीचों मिटीच कौन हो एस करके उन्हें मिटी ना मिटीच हवा देके रख देया वे तु बहुत चंगा तु बहुत चंगा कर रहे हैं ते बचारा किसान माने जांदा सर एक गल हो जड़ी इना ने गल की थी ग्रीन ऑविडेंस ओ सर असी लेके आए ग्रीन रेविलेशन लेके आए सर सड़ा उद्धू परना एक खस्म सी किसान दा जहां आड़ती आड़ा नदीन नास्का आड़ा सड़े तर दस पहला इना ने खसम बनाते किसान जाबेता जादा पर सर एक सान नू अखीर ली दो गल्नाम एक मकौना एसर किसान नू मारना में नी चौन नी रहन एक सान नू सर अधमोडा करके उन्हों विच बचाले रखना चून नुच् ते ओखून अतिनो ओडिनेंस साड़ा न चोड़न गे पंजाब दाते हिंदोस्तान दे सर एक गलहोर में नूर्थ इंडिया दे किसान नू कहना चौना कोई पार्टी नी आज साउथ इंडिया ले बैठी आ साडेवल सर इनका कभी भी भाव किसी चाहे को कोनेट हो पेपर ह तो सर और कोई भी इनके और जो जो इनके लगते हैं फसले वो हो यह एकदम अकठे हो जाते हैं लेकिन सर हमें नौर्थ इंडिया वाले में कमई हैं इस पे सर बीजे पी काली दल सब पार्टी हैं अकठी होके नौर्थ इंडिया के किसानों को सर बचाए और यह और्डिनें सब्सक्राइब करो चैनल पंजाबी ते नोटिफिकेशन ली बैल आइकन वाले बटन ते क्लिक करो